Hello guys, welcome back to my channel. Guys, आज की जो रेमेडी है वो ऑल एज ग्रुप वाले लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि बड़े से लेकर छोटे तक के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑल एज ग्रुप जो है इसका इस्तेमाल करके अपने बालों को नेचुरल तरीके से हेल्दी कर सकते हैं। आप अपने बालों को काला कर सकते हैं और ये जो है बालों को हेल्दी तो करती है, साथ ही पिगमेंट को भी बढ़ा देती है, यानी कि मेलानिन को बढ़ा देगी ये आपके बालों में। अगर मेलानिन सही होगा तो आपके सफ़ेद बाल जड़ से काले होना स्टार्ट हो जाएगा।
आपके बाल नेचुरल।
नेचुरल तरीके से काले होंगे, हेल्दी होंगे और आपके बाल रिग्रो भी होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, एक बेल आता है उसको ज़रूर से आप प्रेस कर लें। तो चलिए वीडियो और रेमेडी की तरफ हम बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स देखिएगा, सबसे पहले जो हमें चाहिए होगा फर्स्ट इंग्रेडिएंट में, देखिएगा फ्रेंड्स फर्स्ट इंग्रेडिएंट में आपको जो चाहिए होगा वो है राइस स्टार्च। ये देखिएगा इस तरीके से ये चावल का मांड हमें चाहिए। देखिएगा चावल का मांड हमारे बालों में शाइन देता है और जितनी भी हमारे बालों में नमी नहीं होती है, यानी कि हमारे बाल टूटते झड़ते हैं, हमारे बालों में थिकनेस नहीं होती है, हमारे बाल दो मुँहे होते हैं और मुँहे बालों की समस्या खत्म हो जाती है और आपके बाल टूटने झड़ने बंद हो जाते हैं, आपके बाल काले घने चमकदार बनते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने इस तरीके से इसे सेव कर रखा है, आप भी इसे सेव कर सकते हैं। फ्रीज में आप इसे सेव करके रख सकते हैं, सेवन टू टेन डेज आप इसे फ्रीज में सेव करके रख दीजिए और ये इस्तेमाल आप कर सकते हैं। फिर देखिएगा फ्रेंड्स, इसके बाद मैं लूंगी यहाँ पे काला कत्था। इस तरीके से देखिएगा रात को मैंने कटोरी में भिगो दिया था। इस तरीके से मैं काला कत्था, अगर आपके पास काला कत्था नहीं है तो आप ब्राउन कत्था भी ले सकते हैं, लेकिन काला कत्था बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाता है। ये देखिएगा अभी मेरा इतना सही मैंने डाला, ये बच गया है। आप देखिएगा फ्रेंड्स, ब्रिक को आप इस तरीके से तोड़ कर रख लीजिए और इसे मिक्सर में आप पीस कर रख सकते हैं। अब देखिएगा फ्रेंड्स, हम इसमें सिर्फ एक इंग्रेडिएंट और ऐड करेंगे जो हमारे बालों को काला घना चमकदार बनाएगी। देखिएगा फ्रेंड्स, वो है अनार पाउडर। अनार पाउडर आपके बालों में जो बालों को जड़ से काला करता है, साथ ही आपके बालों का टूटना झड़ना बंद कर देता है। तो अनार से आपके बाल काले होने लगते हैं। फ्रेंड्स, आप जो है अनार के छिलकों को पीस सकते हैं, सुखा लीजिए, उनको पीस लीजिए, या फिर आप ओवरनाइट सुखाकर उसका वाटर रेडी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसे मिक्स कर दीजिए और ये जो है ये रेमेडी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसके अंदर ऑलिव ऑयल मिक्स कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद ऑयल हो आप इसकी ऑयलिंग भी कर सकते हैं। दो तरीके से बता देती हूँ मैं, ऑलिव ऑयल ले लीजिए या जो भी आंवला ऑयल ले लीजिए, जो आपको ऑयल पसंद हो आप वो डाल दीजिए। मैं लेकिन इसे ऐसे ही लगाने वाली हूँ इस तरीके से, और इसे आप मिक्स कर दीजिए। काले कत्थे की वजह से ये बालों में कलर देती है ब्लैक ही। इस तरीके से आप मिक्स कर दीजिए और रात को आपको लगा के इसे सो जाना है। सुबह मॉर्निंग में आपको हेड वॉश करना है अपना। माइल्ड शैम्पू इस्तेमाल कीजिए, नेक्स्ट डे ही आपको शैम्पू इस्तेमाल करना है। आई होप आपको वीडियो रेमेडी जानकारी अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर ज़रूर कर दे ताकि उन लोगों की भी हेल्प हो सके। Thank you so much for your watching.